सुप्रभात बच्चों। बच्चों, आज हम करेंगे छठी कक्षा के अध्याय नंबर दो, बचपन, जिसकी लेखिका है कृष्णा सोबती। प्यारे बच्चों, इसमें लेखिका ने अपने बचपन की बातें बताई हैं। आपको याद ही है कि वो क्या करते थे बचपन में, क्या खाते थे, कहाँ खेलते थे, कैसे कपड़े डालते थे, उन्हें खाने के लिए घर वाले क्या देते थे, कहाँ घूमने जाते थे वो वो सब बातें इसमें कृष्णा सोबती जी ने इसमें बताया है कि हम बचपन में अपने मोज़े खुद धोते थे और उन्हें पालिश करते थे, अपने मोज़ों को पालिश भी करते थे, उन्हें चमकाते थे और हमें शनिवार के दिन कैस्टर ऑयल पीना पड़ता था। कैस्टर ऑयल किस लिए यूज़ करते थे वो? पेट को साफ़ करने के लिए। तो प्यारे बच्चों, आपको कुछ याद आया होगा इस लेसन के बारे में। तो इसके हम शब्दार्थ और इसके जो मुख्य प्रश्न उत्तर है वो करेंगे, तो कृपया इस पर ध्यान दीजिए। सबसे पहले करते हैं हम शब्दार्थ। पाठ का नाम नंबर दो, बचपन, लेखिका कृष्णा सोबती। शब्दार्थ सियाना। सियाना क्या होता है बच्चों? होशियार। क्या होता है बच्चों सियाना? होशियार। शताब्दी क्या होता है? एक सौ सालों का समय। शताब्दी क्या होता है बच्चों? एक सौ सालों का समय। काफ़ी क्या होता है बच्चों? बहुत। काफ़ी, बहुत। चलन क्या होता है बच्चों? रिवाज। चलन क्या होता है बच्चों? रिवाज। फ्रील क्या होता है? झालर। फ्रील क्या होता है? झालर। चलन क्या होता है बच्चों? रिवाज। सख्त क्या होता है बच्चों? कठोर। सख्त क्या होता है? कठोर। किस्म से प्रकार से, किस्म से प्रकार से। शनिचर क्या होता है बच्चों? शनिवार। शनिचर क्या होता है? शनिवार। शनिवार सैटरडे को शनिचर भी कहते हैं। ऑलिव ऑयल क्या होता है? जैतून का तेल। ऑलिव ऑयल क्या होता है बच्चों? जैतून का तेल। कैस्टर ऑयल क्या होता है? गाढ़ी चिकनाई वाला तेल होता है, एक गाढ़ा होता है तेल होता है वो भी, जो कैस्टर ऑयल कहलाता है, कैस्टर के पौधे से निकलता है, उसके बीजों से। मितली क्या होता है बच्चों? उल्टी। कै। नीरा क्या होता है बच्चों? मातर। नीरा क्या होता है? मातर। बुरकना क्या होता है बच्चों? छिड़कना। बुरकना क्या होता है बच्चों? छिड़कना। हष्ट पुष्ट क्या होता है बच्चों? स्वस्थ। हष्ट पुष्ट क्या होता है बच्चों? स्वस्थ।
रौनक क्या होता है बच्चों? शोभा। रौनक क्या होता है बच्चों? शोभा। कोलाहल क्या होता है बच्चों? कोलाहल क्या होता है? शोर। क्या होता है बच्चों? कोलाहल, शोर। होता है बच्चों? शोर। खींचना क्या होता है बच्चों? चिढ़ना। खींचना क्या होता है बच्चों? चिढ़ना। सुविधे क्या होता है बच्चों? सुविधाजनक। सुविधे क्या होता है? सुविधाजनक। इससे आगे आगे बच्चों खाली स्थान हमने वर्ड मीनिंग कर कर लिए हैं, उससे आगे खाली स्थान है। खाली स्थान भी ध्यान से देखिए। लेखिका ने पाठ में अपनी डैश की उम्र का वर्णन किया है। कौन सी उम्र का वर्णन किया बच्चों? बचपन की। लेखिका ने पाठ में अपनी बचपन की उम्र का वर्णन किया है। नंबर दो, लेखिका विशेष रूप से डैश के कपड़े को याद करती है। किसके कपड़े को याद करती है? फ्रॉक के। किसके? कप फ्रॉक के। लेखिका विशेष रूप से फ्रॉक के कपड़े को याद करती है। बच्चों आगे क्या देखिए नंबर तीन पे, लेखिका को बचपन में खुद डैश धोने पड़ते थे। क्या धोने पड़ते थे बच्चों? लेखिका को बचपन में मोजे। क्या धोने पड़ते थे? मोजे धोने पड़ते थे। चना डैश गरम बाबू मैं लाया मज़ेदार। चना जोर गरम बाबू मैं लाया मज़ेदार। पहले इतने आरामदेह डैश नहीं होते थे। क्या नहीं होते थे? जूते नहीं होते थे। आगे क्या आ गया बच्चों? देखो सही विकल्प चुनो। देखो पर पहला क्या है सही विकल्प क्वेश्चन, बचपन पाठ की लेखिका कौन है? कौन है बच्चों? आपको पता ही है, हेलन केलर, सुभद्रा कुमारी चौहान, कृष्णा सोबती, सुंदरा राम स्वामी। कौन थी? कृष्णा सोबती। किसने लिखा ये लेसन? कृष्णा सोबती जी ने। नेक्स्ट एमसी क्या हो गया बच्चों? नंबर दो, लेखिका कब पैदा हुई थी? कब पैदा हुई थी बच्चों? पिछले दिन, पिछले साल, पिछली शताब्दी, पिछले माह। पिछले माह कब हुई थी? इसका उत्तर क्या है? पिछली शताब्दी, मतलब पिछली शताब्दी में। शताब्दी आपको पता ही है, सौ वर्षों का समय को शताब्दी बोलते हैं। नंबर तीन पे क्या है? लेखिका बचपन में कैसे कपड़े पहनती थी? कैसे कपड़े पहनती थी? काले, पीले, रंग बिरंगे, सफ़ेद रंग वाले, हल्के रंग वाले। कैसे कपड़े डालती थी? रंग बिरंगे, क्योंकि वो जब छोटी थी, बच्ची थी, वो तो छोटी बच्ची थी, मतलब बच्चे तो रंग बिरंगे ही डालते हैं। जब बड़ी उम्र जाती है थोड़ी सी, तब लोग लाइट कलर के कपड़े डालते हैं ज़्यादातर। तो कैसे कपड़े डालती थी वो लेखिका जब बचपन में? रंग बिरंगे। तो प्यारे बच्चों आगे देखिए नंबर चार, शिमला में आंखों के डॉक्टर कौन थे? कौन थे आंखों के डॉक्टर बच्चों शिमला में?
आँखों के डॉक्टर कौन थे बच्चों शिमला में? भारतीय, अंग्रेज, डच और स्पेनिश। कौन थे? अंग्रेज। कौन थे बच्चों? अंग्रेज थे। नेक्स्ट क्या है बच्चों इसका क्वेश्चन? इस पाठ में किस बच्चे का नाम लिया गया है? किस नाम, किसका नाम लिया गया है? सरवर का। सरवर, सरबर, सरसर, सरबत। किसका नाम लिया गया है? सरवर का। किसका नाम लिया गया बच्चों? सरवर का। तो नेक्स्ट क्या आ गया, अब देखते हैं इसके आगे प्रश्न उत्तर आएंगे बच्चों। ये सब समाप्त हो चुके हैं हमारे एमसीक्यू। तो अब हम इसके प्रश्न उत्तर करेंगे, जो इसके मुख्य मुख्य प्रश्न उत्तर हैं, छोटे प्रश्न उत्तर बनते हैं इस लेसन के, वो करेंगे। लेखिका के बचपन में छाले क्यों पड़ जाते थे? लेखिका को बचपन में छाले क्यों पड़ जाते थे बच्चों? नए जूते पहनने से। क्या करने से? नए जूते पहनने से छाले पड़ जाते थे। नंबर दो क्वेश्चन क्या है? शनिवार के दिन लेखिका के लिए क्या पीना मुश्किल था? क्या पीना मुश्किल था बच्चों? कैस्टर ऑयल। क्या उत्तर है इसका? Castor oil. Number तीन, सहतूत, फालसे और खसखस के शरबत किसमें बदल गए? पहले वो क्या करते थे लेखिका बचपन में? सहतूत, फालसे और खसखस के शरबत पीती थी, शरबत बनाते थे पहले। लेकिन अब क्या करते हैं लोग? रेडीमेड शरबत मिलते हैं अब, जिसको हम कोक पेप्सी बोलते हैं, वो लेके आते हैं और जो हमारे गेस्ट आते हैं उनको पिलाते हैं। तो किसमें बदल गए थे सहतूत, फालसे और खसखस? कोक और पेप्सी में। किसमें बदल गए बच्चों? कोक और पेप्सी में। लेखिका को हफ्ते में एक बार क्या खरीदने की छूट थी? लेखिका को क्या छूट थी? चॉकलेट। क्या खरीदने की छूट थी बच्चों? चॉकलेट। लेखिका को शिमला में किस फल की बहुत याद आती है? लेखिका को शिमला के किस फल की बहुत याद आती है? काफल की। वहाँ कोई फ्रूट था, यहाँ पे नहीं होता ये का, काफल नाम का कोई फ्रूट, हमारे हमारे यहाँ तो नहीं आता कोई, लेकिन वहाँ शिमला में होता होगा पहाड़ों में। इसका नाम क्या था? फ्रूट का नाम काफल था। वो लेखिका को बहुत अच्छा लगता था। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है बच्चों? देखो, लेखिका के बचपन में शिमला में कहाँ पर बहुत मज़े किए? लेखिका ने बचपन में शिमला में कहाँ पर बहुत मज़े किए? रिज पर। कहाँ पे मज़े किए बच्चों? रिज पर। क्वेश्चन नंबर सात, दुकान के शोरूम में किसका मॉडल बना हुआ था? बच्चों किसका मॉडल बना हुआ था? ट्रेन का। किसका मॉडल बना हुआ था बच्चों वहाँ पे? ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। कौन सी ट्रेन का? कालका एक्सप्रेस का। जो कालका शिमला जो चलती है ना, उस ट्रेन का मॉडल बना हुआ था। नंबर आठ, लेखिका के भाई को लेखिका की शक्ल कब लंगूर बंदर जैसी लगती थी? लेखिका भाई को कब लंगूर बंदर जैसी दिखती थी? चश्मा पहनने पर। कब पहनने पर? क्या पहनने पर? चश्मा पहनने पर। जब वो चश्मा पहनती थी तो उसको उसके चचेरे भाई क्या बोलते थे? सूरत बनी लंगूर की।
नेक्स्ट करते हैं बच्चों नंबर नौ पे क्वेश्चन, काफल का स्वाद किस प्रकार का था? खट्टा और मीठा। काफल जो फ्रूट था ना उसका स्वाद कैसा था? खट्टा और मीठा। इन उन दिनों घरों में मनोरंजन के साधन क्या थे? क्या थे बच्चों उन दिनों मनोरंजन के साधन? ग्रामोफोन। आपको पता ही है ग्रामोफोन, हमने लेसन पढ़ते हुए डिस्कस की थी उस पर, ग्रामोफोन पे। लेखिका बचपन में इतवार को की सुबह क्या क्या काम करती थी? लेखिका बचपन में इतवार की सुबह क्या क्या काम करती थी? लेखिका बचपन में इतवार में इतवार की सुबह में अपने मोजे धोती थी और जूतों पर पॉलिश करके चमकाती थी। प्रश्न नंबर बारह, तुम्हें बताऊंगी कि हमारे समय और तुम्हारे समय में कितनी दूरी हो चुकी है, इस बात के लिए लेखिका क्या क्या उदाहरण देती है? देखो क्वेश्चन नंबर ये बारह है, इसका उत्तर देखेंगे हम। लेखिका बताती है कि उन दिनों उन दिनों घरों लेखिका बताती है कि उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, रेडियो और टेलीविज़न नहीं थे। लेखिका बताती है कि उन दिनों कुछ घरों में ग्रामोफोन थे, रेडियो और टेलीविज़न नहीं थे। उस समय की कुल्फ़ी आइसक्रीम में और कचौड़ी पैटीज में बदल गई है। नेक्स्ट करते हैं देखो प्रश्न, पाठ में पता करके पाठ में पता करके लिखो कि लेखिका को चश्मा क्यों लगाना पड़ा। चश्मा लगाने पर उनके चचेरे भाई उन्हें क्या कहकर चिढ़ाते थे? क्या कहकर चिढ़ाते थे?